Hello hello sir, welcome back to my youtube channel. मेरा नाम है सागर और आज हम लोग कंटिन्यू कर रहे हैं सर क्वेश्चन नंबर 17 के साथ। So we are in the chapter partnership fundamentals and we are continuing with a new particular question which is question number 17 according to the latest edition. अब देखिए सर, एडिशन टू एडिशन एक चीज तो होता है कि भैया, अ, जो सम्स होते हैं ना हर साल ऑलमोस्ट सेम ही रहते हैं, ज्यादा से ज्यादा ईयर में फर्क आता है। फॉर एग्जाम्पल आप यहाँ पर देखोगे ना 2022 लिखा है तो कभी कभी 23 लिखा रहेगा, कभी 20 लिखा रहेगा, कभी 21, but you will find this question Reema and Seema in every book. So solve करने का तरीका एक ही है, अमाउंट एक ही है, सब एक ही है, बस ईयर एंडिंग चेंज होता है कोई कोई क्वेश्चन में, मतलब मैक्सिमम क्वेश्चन में। और कोई कभी कभी ऑब्वियसली नया क्वेश्चन ऐड होता है, कुछ कुछ क्वेश्चन हटा दिया जाता है, वो डिपेंड करता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। Reema and Seema are partners. अब इस क्वेश्चन में बनाना क्या है सर, एकदम सीधा आ जाता है, पीएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट बनाना है ना भाई। आगे टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, बस फटाफट आगे चलेंगे, फटाफट आगे चलेंगे। पीएल अप्रोप्रिएशन अगर बनाने बोला है, सीधा फॉर्मेट उतारिए सर पीएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट का। लो भैया लेजर हमारा रेडी है। जो वर्किंग नोट होगा सर आपको बिल्कुल एग्जाम में बनाना पड़ेगा, you can not have an argument कि सर टाइम नहीं था, फॉर्मेट नहीं बनाए तो मार्क्स क्यों कट गया। Reema and Seema are partner sharing profits equally one is to one. The profit, uh, sorry, the partner, partnership deed provides that both Reema and Seema will get monthly salary of 15,000 each. दोनों को मंथली सैलरी चाहिए 15,000 ईच का, मतलब 15,000 इंटू 12 करना पड़ेगा, पूरा साल का सैलरी होगा ना। 15,000 को 12 से मल्टीप्लाई करेंगे तो पूरा साल का सैलरी आएगा और हर एक पार्टनर को देंगे। तो 15,000 इंटू 12 कितना हो रहा है, वन लाख एट्टी। वन लाख एट्टी मिलेगा किसको, रीमा को, और वन लाख एट्टी मिलेगा सीमा को, दोनों को one lakh eighty, one lakh eighty. Interest on capital बोल दिया है 5% पर एनम, बहुत अच्छे। इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग बोल दिया है 10% पर एनम, ये भी बहुत अच्छे। कैपिटल्स भी बोल दिया है 5 लाख ईच था, एंड द ड्राइंग्स भी बोल दिया है 60,000 each during the year, full full year का ड्राइंग एक साथ दे दिया है। लेकिन when did they withdraw they have not mentioned, हम लोग को बोला नहीं है। Firm incurred net loss of 1 lakh during the year 31 March 2022। Wow, झोल हो गया ये तो, क्या झोल हुआ, तो लॉस हो गया फर्म में, नेट लॉस दिया हुआ है 1 लाख रुपीस का। अब अगर नेट लॉस दे दिया तो क्या हम लोग सैलरी देंगे? आंसर इज नहीं, सैलरी हम लोग नहीं देंगे। तो हम लोग क्या किसी भी टाइप का इंटरेस्ट प्रोवाइड करेंगे, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल? आंसर है नहीं, हम लोग इंटरेस्ट ऑन कैपिटल भी प्रोवाइड नहीं कर पाते। अरे पैसा ही नहीं है तो दोगे कैसे, ना इंटरेस्ट ऑन कैपिटल मिलेगा ना सैलरी मिलेगा। लेकिन क्या हम लोग इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स चार्ज करेंगे? जॉनी जॉनी यस पापा, है कि नहीं? हम लोग बिल्कुल इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग, मतलब पार्टनर लोग से अगर कुछ ले सकते हैं तो ले लो, तो firm can charge interest on drawings from the partners. तो पार्टनर लोग क्या करेगा, ये इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स ले लेगा। अंडरस्टूड? लॉस हो या प्रॉफिट हो इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स चार्ज होगा, लेकिन बाकी कोई भी चीज यहां पर नहीं आएगा। देखो हम सारा कैलकुलेशन करके बैठ गए थे, लेकिन लास्ट में पता चला फर्म में नेट लॉस है। तो सर अब क्या करें, what do we do? Sir it is quite simple actually. आप पीएल अप्रोप्रिएशन अकाउंट में आपको पता है सैलरी और इंटरेस्ट ऑन कैपिटल नहीं देना है, तो अब हम लोग इसको हटा देते हैं, है ना। अब सीधा आ जाते हैं हम लोग नया पर्टिकुलर कंसेप्ट में, जहां पर हम लोग सबसे पहले नेट लॉस को कैरी फॉरवर्ड करते हैं। यहां पर आप लिखेंगे to PL account. Sir to PL ऐसे तो बाई पीएल लिखते हैं, अरे लॉस हुआ है ना पगले, तो यहां पे लिखोगे नेट लॉस। कितना का नेट लॉस हुआ है? 1 लाख हुआ है ना, 1 लाख रुपीस का नेट लॉस। ये देखो नेट लॉस 1 लाख हुआ, डन। और हम लोग को क्या बोल रहा है, प्रिपेयर करो पीएल एप्रो। चलो बना दे रहे हैं, पीएल एप्रो भी बनेगा। सर पीएल एप्रो बनेगा क्या? यस, क्योंकि interest on drawing PL appro में बनता है। तो बस एक ही आइटम आएगा यहां पर, by interest on drawings, by interest on drawings. किसका किसका निकलेगा बताओ भाई, बताओ किसका किसका, नाम क्या क्या था? रीमा और सीमा। कैलकुलेट करिए सर, रीमा और सीमा। इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग कैलकुलेट कैसे करेंगे? पहले तो ड्राइंग्स का अमाउंट चाहिए हम लोग को। पूरा क्वेश्चन में सबसे पहले क्लियर कर देते हैं सर। सबसे पहले पूरा क्वेश्चन में बताइए ड्राइंग्स का अमाउंट किधर लिखा हुआ है। मिला आप लोग को, खोज लिए? चलिए सर यहां पर मिल गया, यहां पर बोल दिया ना ड्राइंग्स का अमाउंट तो बोल दिया, interest on drawings 10% charge होगा and drawings during the year were 60,000 each, each. तो जितना इंटरेस्ट रीमा जी का निकलेगा same amount of interest will also be provided to Seema. So whatever the amount of Reema will be, the same amount of interest on drawings will be also charged to Seema. Why? Why? It is quite obvious. It is quite obvious. उस पर इंटरेस्ट देना है। चलिए सर देख लेते हैं। पहले आप लोग इतना तक कैलकुलेशन करके पहले खुद बताइए। वाह भाई, वीडियो पॉज करके ना खुद भी दिमाग लगाया करो, खाली सब निकलवा लेते हो मेरे अंदर से। आप सुनिए, यहां पर, यहां पर आप एक चीज को समझिए, आपके पास डेट ऑफ ड्राइंग्स है क्या? इसमें बोला हुआ है क्या कब विड्रॉ किया? नहीं, बस लिख दिया ड्यूरिंग द ईयर बोला है ना, ड्यूरिंग द ईयर मतलब साल में कभी ना कभी 60,000 करके पूरा साल में कभी ना कभी विड्रॉ कर लिया गया है। तो 60,000 into 10% per annum charge करेंगे 6 मंथ्स के लिए। हाँ जी भाई, 6 मंथ्स का एवरेज पीरियड लेंगे। निकालिए भाई अमाउंट निकालिए, कितना आ रहा है, कितना आ रहा है? 3000। जब डेट नहीं दिया हुआ रहेगा, ड्यूरिंग द ईयर बोला रहेगा, हम लोग 6 मंथ्स के लिए लेंगे। तो दोनों में 3000 लिख लो और 3000 लिख लो, टोटल 6000। अब नेट लॉस डिवाइड हो जाएगा, प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो में डिवाइड करो, देखो कितना आ रहा है, बताओ हमको। बैलेंस निकालना पड़ेगा ना अब तो, अब तो और कोई काम नहीं है, सिर्फ बैलेंस निकालने से ही काम हो जाएगा। बैलेंस निकालो, कितना आ रहा है? 94,000 आ रहा है क्या? चेक करिए, और कितना आएगा सर? देखिए डेबिट साइड इज ग्रेटर, यहां पर कितना आ रहा है? 1 लाख। तो यहां पर कितना आ रहा है? यहां पर भी टोटल लिखना पड़ेगा ना, 1 लाख। बच रहा है कितना? 94,000। अब 94,000 को डिवाइड कर दो, नेट लॉस हो रहा है 94, ये डिवाइड कर दो रीमा और सीमा में, रीमा एंड सीमा में प्लीज डिवाइड कर लीजिए। यहां पर लिखेंगे आप by partners capital. Sir current account क्यों नहीं लिख रहे? क्योंकि ये सर फिक्स्ड कैपिटल मेथड है ही नहीं, यहाँ पे तो ऐसा कुछ लगा नहीं हम लोगों की फिक्स्ड कैपिटल मेथड है। तो यहां पर रीमा एंड सीमा, कितना कितना अमाउंट आएगा? इक्वल पार्टनर्स थे ना, 94,000 डिवाइडेड बाय 2, 47, 47 आ गया सर टोटल। चेक कर लो। ओके सर, अब दिक्कत नहीं आना चाहिए आपको। और यहां पर मैंने बोला है, यहां पर मैं लिख देता हूं, यहां पर रीमाज कैपिटल ऐसे लिखना जरूरी है, ठीक है। यहां पर तो हेडिंग ही है ना, यहां पर तो हेडिंग ही कैपिटल है, तो यहां पर टेंशन नहीं होगा। ऊपर वाला कोई भी हेडिंग में सैलरी हो, इंटरेस्ट ऑन कैपिटल हो, कुछ भी हो, उसमें लिखना जरूरी है, कैपिटल है कि करंट। हो गया सर कंप्लीट, उफ, डन डन डन। चलिए सर अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में जाते हैं, which is going to be question number 18।